हाँ जी बच्चो हमने micro economics book start किया हुआ है जिसका आपके exam में 40 marks का weightage है और इसमें हमने सबसे पहले unit 2 consumer behavior start किया है और इसका exam में 13 marks का weightage है और इसमें total 4 chapter आते हैं जिसमें से हमारा chapter number आज हम second अपना start करने जा रहे हैं बच्चे chapter number 2 का नाम है indifference curve मुझे पता है इस chapter का नाम सुनते ही सामने देखते ही आपके mind में सबसे पहले question यही आया होगा सर यह indifference curve है क्या इसलिए बच्चे पहला question ही यही आ जाता है आपका explain the indifference curve with the help of scheduled end diagram तो पहला question ही वही है कि indifference curve है क्या बच्चे indifference curve को हम ordinal approach भी कहते हैं तो आपके mind में सबसे पहला question यही आया कि सर यह ordinal approach क्या है या फिर सर यह indifference curve क्या है इसका क्या meaning है तो इसको समझने के लिए आपको question number one को अच्छे से समझना होगा जो की question number one ही यह है आपका explain the indifference curve with the scheduled end diagram अब बच्चे question number one पे आने से पहले one को start करने से पहले मैं आपके साथ में बिल्कुल basic question discuss कर रहा हूँ मैं आपसे बिल्कुल basic question पूछ भी रहा हूँ चलिए मुझे एक बड़ा simple question का answer दें कि आप देखते हैं अपने आज पास कोई चीज बहुत ज़्यादा महंगी होती है और कोई चीज आप देखते हैं बहुत सस्ती भी रहती है किसी की value ज़्यादा भी रहती है और किसी की value कम भी रहती है अपने आज पास अगर आप देखें तो आपको इस तरकी की बहुत सारी चीज़े दिखेंगी जिसके different different value है तो मेरा सवाल आपसे ये है कि ये कैसे decide होता है कि किसकी value ज़्यादा होगी और किसकी value कम होगी बहुत simple question मैंने आपसे पूछा है बहुत basic question पूछा है question number one को start करने से पहले एक basic question मैं आपसे जानना चाहता हूँ पहले कि हमारे आज़ पास जितने भी तरीके कि आप goods commodities देखते हैं तो वो आपको पता है कि सारे different different price के होते हैं उनकी different different values होती है तो ये decide किस ब्याब पे होता है कि किसकी value ज़्यादा होगी और किसकी value कम होगी ज़रा मुझे पहले इसका answer दे दे ठीक है आप मेंसे maximum बच्चों को यही मानना है कि सर वो उस commodity की importance पर depend करता है उसकी usefulness पर depend करता है वो commodity कि satisfaction level पर depend करता है वो commodity जो हमें ज़्यादा satisfied करती है वो commodity जिसकी need हमें ज़्यादा है वो commodity जिसकी importance हमारे लिए ज़्यादा है उसके ज़्यादा value होती है और वो जो हमारे लिए ज़्यादा importance नहीं रखती है जो हमें ज़्यादा satisfaction level नहीं देती है कम satisfaction level देती है वो जो है price में low होती है उसकी value कम होती है तो आपने decide करा कि value कैसे होता है कि कोई भी commodity हो अगर उससे मिलने वाला satisfaction level अगर हाई है तो उसके price भी ज़्यादा होगी और satisfaction level low है तो उसके price भी कम होगी उसके importance ज़्यादा है तो price हाई होगी importance कम है तो price कम होगी तो कहींने कहीं किसी commodity से मिलने वाला satisfaction level या उसके usefulness पे depend करता है कि उसकी price क्या होने वाली है अगर आप ऐसा कह रहे हैं अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं बिल्कुल गलत सोचा आपने ऐसा नहीं होता है अगर आपके according चले आपने कहा जो ज़्यादा usefulness होती है जिसके importance ज़्यादा होती है जो ज़्यादा satisfied करता है वो ज़्यादा price होता है उसका और जिसको कम use करते है जो satisfactionable कम देता है वो सस्ता होता है अगर आपका ये कहना है तो ज़रह आप मुझे बताएं एक चीज कि देखिएगा मैं आपसे बताता है पूछता हूँ water पानी का example लेता हूँ अब बताए water से satisfactionable हमें क्या मिलता है काफी high मिलता है usefulness क्या है water की बहुत ज़्यादा है water की importance क्या है ये बताओ मुझे बहुत importance है water की तो हर चीज में importance है water की तो तो आगर आप कहते है ज़्यादा usefulness है सबसे ज़्यादा satisfied करता है लेकिन उसकी price का सबसे ज़्यादा है ये बताए मुझे आप नहीं है न तो अगर आपके according चलते तो दुनिया की सबसे महेंगी चेज क्या होती water होती तो आपने जो answer करा वो answer गलत हो गया और आपने ये भी कहा था जो कम use में होती है वो सस्ती होती है तो diamond diamond का example लेते हैं अब बताएए बच्चे diamond को खा सकते हैं diamond को पहन सकते हैं diamond को ओड सकते हैं diamond का घर बना सकते हैं नहीं diamond हमारे लिए कितना useful है कोई usefulness नहीं उसकी बस बहुत rare cases पर उसका होता है बट उतनी usefulness नहीं है diamond की कितना satisfied करता है हमें पहनने के बाद कोई इतना भी satisfied वो हमें नहीं करता है तो diamond एक ऐसी चीज है जिसकी usefulness कम है satisfaction भी कम है लेकिन दुनिया सबसे महंगी चीज़ों में से एक है तो मेरा सवाल आपका starting में यही था कि किसी भी commodity की value develop होती है किस बहाब पे तो आपने कहा उसकी usefulness के बहाब पे आपने कहा उसके मिलने वाला satisfaction के बहाब पे आपने कहा उस commodity के बहाब पे तो अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो आप गलत कह रहे हैं गलत है बच्चे, क्यों गलत है पता लगा आपको, क्योंकि अगर ऐसा होता तो दुनिया की सबसे महेंगी चीज पानी होती और दुनिया की सबसे सबसे चीज क्या होती, डामेंड होता, ये बात तो आप भी जानते हैं, तो ये थेयरी क्या है, गलत है, इसकी सही थेयरी है वो कितना available है इस बिहाब पर depend करता है उसकी scarcity क्या है available क्या है जो जादा available रहेगा न उसकी value रहेगी कम इससे की हवा हवा तो और भी हमारे लिए बहुत importance है उसकी बड़ हवा क्या है unlimited है तो इसलिए हमारे लिए क्या free है तो जो जितनी जादा available रहेगी वो उसके price उतने ही कम होंगे और जो जितनी square होंगी जितनी rare होंगी उसकी price उतनी ही जादा होगी क्योंकि price और value depend करता है demand and supply पे supply कम है और demand है तो फिर जो demand करने वाले जो consumer है उनमें competition create हो जाता है उसको buy करने के लिए क्योंकि वो available कम है इसी के वज़े से उसकी price अप हो जाती है वो expensive हो जाता है और बहुत ज़्यादा available है बहुत ज़्यादा available है वो और supply इतनी है उसकी demand इतनी सी है तो यह जो चीज है यह ज़्यादा लोग देने के लिए तियार है और लेने के लिए कम लोग तियार है तो फिर उस चीज की क्या होगी price कम होगी अज़र सप्लायर के बीच में competition रहता है कि बहुत मेरी चीज बिग जाए क्योंकि बेखने वाले बहुत है और जो है खरिदने वाले कम है तो उसमें क्या उज़र price फॉल जाती है तो कईना कई इस चीज का में कहने है वो चीज जो ज़्यादा एबिलेबल रहेंगी जो ज़्यादा quantity में रहेंगी उसके price कम होंगी और जो कम हो एबिलेबल होंगी rare होंगी, square होंगी उसकी price high होंगी इसलिए water सस्ता है क्योंकि water available है इसलिए उसस्ते है और diamond वो rare है इसलिए वो क्या है? वो महेंगे है तो किसी भी commodity की price और value किस चीज़ पर depend करता है वो कितना available है या वो कितना usefulness है वो कितना available है अगर जादा available है तो उसके importance आपके लिए क्या रहेगी? कम रहेगी और कम अगर available है तो उसकी importance आपके लिए क्या रहेगी, जादा रहेगी, हर चीज में देख लिजीए का ऐसा, सिरफ मैं particular किसी commodity की बात नहीं कर रहा हूँ, आप हर चीज में देख लिजीए इस चीज को, जो चीज आप पर पास जादा रहेगी available, उसकी कदर नहीं होगी आपको उसकी value कम रहेगी, और जो चीजें कम available है, उसी के कदर जादा होगी, तो first of all हमने ये discuss किया यहाँ पर, कि किसी भी commodity का price जो है, को भी commodity हो, उसका जो price है, ये किन चीजों पर depend करता है, ये कितना वो available है, इन चीजों पर depend करता है, ये चीज आपको clear होगी, तो first आपको अब knowledge में आपके ये increment हुआ है, कि कोई भी commodity हो, हमारे आसपस, कोई भी article हो, उसकी value decide कैसे होती है, वो कितना available है, उस भी happy decide होती है, ज्यादा available है, तो value कम, और कम available है तो value ज्यादा, एक चीज तो आपको ये clear होगी, ठीक है, अब आपका first question पर ये आपका ध्यान है, मुझे पता ह है, आपका chapter का नाम आप देख रहे हैं, अपने सामने, indifference curve, आपके दिवाग में चल रहा है, कि सर ये indifference curve है क्या, तो आईए, इसी को जरह हम एक game की, जो है, उसके ठीक समझते हैं, बच्चे game आपका जो है, अब कोई भी game खेलते हैं, तो उस game का आपको अच्छे से rule पत participate करते हैं, लेकिन कोई भी game अगर आप खेलेंगे, तो इस game के कुछ नियम होगे, उसका ध्यान रखना होता है, तो नियम क्या है, मैं आपको बतायता हूँ, इस game का क्या लो है, मैं बतायता हूँ आपको, first of all, आप two commodity का conjunction करेंगे, single commodity का conjunction नहीं करेंगे, two commodity आप कुछ भी ल commodity का conjunction करना है, two commodity का, तो two commodity का conjunction कर रहे हैं, तो कहीं नहीं कहीं यह क्या होगे, combination हो गया, आप एक combination का conjunction कर रहे हैं, यह single commodity का conjunction कर रहे हैं, आप एक combination का conjunction कर रहे हैं, clear, पहले यह चीज़ तो confirm होगी, single commodity consumption नहीं करना, आपको एक combination का conjunction करना है, आपको two commodity का conjunction करना है, पहले चीज़ यह clear, दूसरी चीज, कि आपको अपने combination में changes लाने हैं, उसकी quantity में changes लाने हैं, वो आप लाओ, जैसे आपको लाना है, आप लाइए, आपके उपर छोड़ता हो मैं यह, लेकिन ध्यान रहे, आपका satisfaction level, आपका satisfaction level उसमें change नहीं हो, clear हैं, अगर आप अभी भी indifference के बारे में सोच रहे हैं, तो आपको पता है कि difference क्या होता है, difference का मतलब क्या होता है, अलग-अलग होना, और indifference जो है न, difference का opposite word है, एक समान होना, एक जैसा होना, तो चप्टर का नाम है, indifference curve, एक जैसा होना, क्या एक जैसा होना, किस चीज की एक जैसा होने की बात कर रहा हूं, satisfaction level की बात कर रहा हूं, कि satisfaction level same रहेगा, satisfaction level ने कोई change नहीं आएगा, satisfaction level एक जैसा रहेगा, तो indifference curve एक जैसा रहना और किस चीज़ के एक जैसे रहने की बात कर रहा हूं यहाँ पर मैं satisfaction level के एक जैसे रहने की बात कर रहा हूं अभी भी आपके mind में जी चरूर होगी कि सर्थ satisfaction level एक जैसा रखना है इसको clear कीजिए तो चलिए अपने हम game पर आते हैं गेम के आपके दो rule बता चुका हूं है rule number one एक combination का consumption करोगे आप और rule number two उस combination के quantity में changes करोगे बट आपको अपना satisfaction level क्या रखना है same रखना है उसमें कोई change ना आ जाए और उसमें अगर आप चैन्ज कर दिया तो आप game से भाहर होगे आप out होगे यह धान रखिएगा clear start करें game चलिए बच्चे start करते हैं game को अब देखिए इस game में एक indifferent schedule ले रहा हूं मैं indifferent schedule मतलब कि एक समान एक जैसा schedule रहेगा यह क्या यह सदेगा satisfaction रहेगा एक जैसा चीक है तो जड़ा आइएस को जड़ा हम समझते हैं जैसे combination of apple and bananas तो यहां पर मैंने कुछ combinations लिया है उसको मैं अलग से column में एक represent कर रहा हूं कि combination है किसका यह apple का है और combination किसका यह banana का है clear है और बच्चे apple और banana के combination में अगर आप जाके देखें यहां पर तो इस combination में आपका apple और banana यह combination में अगर आप देखें यहां पर तो आपके P, Q, R, S, T, 5 combinations है मैं first combination की बात कर रहा हूं P combination तो देखते हैं इसमें apple कितने है और banana कितने है तो P combination में आप देखिए एक apple का consumption कर रहे है एक apple clear है और आपके पास में बनाना कितने हैं आपके पास में बनाना आपके पास में 15 है combination 1 तो आपको combination 1 दे दिया है मैंने इस combination 1 में 2 commodity है apple है और बनाना है apple कितने हैं आपके पास में 1 है और बनाना कितने हैं आपके पास है 15 है यह combination आपके पास में 1 है तो आप एक apple का consumption कर रहे हो और आप 15 बनाना consumption कर रहे हो तो इस conjunction से आपका अपना एक satisfaction level होगा मानते हैं इस चीज को इससे आपका अपना एक satisfaction level होगा एक apple और 15 बनाना से इससे आपको अपना एक satisfaction level मिल रहा है अब क्या करना है आपको इस game में आप अपने combination के quantity में changes करें बड़ आपका satisfaction level में change नहीं होना चाहिए तो आप किस तरीके से quantity में changes करेंगे तो generally student क्या कहते हैं ठीक है सर पहले एक apple था एक और नया combination लेते हैं जिसमें हम इसमें changes करके एक नया combination बना देते हैं और Q, sorry Q combination मना येते हैं और Q combination में अगर आप देखें clear है बच्चे आपको तो आपके पास में Q combination में कितने apple आपके पास में एक और apple ले लेते हैं तो हमारे पास में दो apple हो गए तो apple क्या हुआ gain हुआ clear है तो अब आप बतायें जब satisfaction level को आपको same रखना है satisfaction level को एक जैसा रखना है अगर आपका clear है यह तो वही बात होगी कि दोनों pocket में आपके 500 रुपीज है अगर एक pocket में कुछ पैसा आया और आपको पहले जितना ही पैसा रखना है तो दूसरे pocket से पैसा निकालना होगा तभी तो आपके पास में पहले जितना पैसा रहेगा यह बात तो confirm है आपको तो satisfaction level को आपको तो satisfaction level को आपको यहाँ पर क्या रखना है सेम रखना है तो satisfaction level को सेम रखने के लिए अगर आप यहाँ पर combination जो second है जिसका नाम मैंने क्यों दे दिया है इसमें अगर आप एक apple को gain करेंगे एक apple अगर आप ज़्यादा consumption करेंगे तो क्या आपका satisfaction level पहले जितना रहेगा total satisfaction level या पहले से ज़्यादा हो जाएगा total satisfaction level की बात कर रहा हूँ मैं दोनों की बात कर रहा हूँ total satisfaction level हमारा क्या हो जाएगा last की compatibility ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि अब हम एक extra apple consumption कर रहे है मैं marginal की बात नहीं कर रहा हूँ अगर आपके mind में यह आ रहा है because of law of diminishing marginal utility second apple से कम होगा वो ठीक है वो आपकी बात सही है मैं मानता हूँ पर मैंने दोनों apple से पूछा तो first से आपको one and first p combination में 15 15 बनाना उससे आपका एक satisfaction level मिला जैसे आप एक और apple consumption कर लोगे Q combination की मैं यहाँ पर आपसे बात कर रहा हूँ तो Q combination में अगर आप एक और apple consumption कर लोगे दो apple हो जाएगा तो क्या satisfaction level सेम रहेगा या आपका gain हो जाएगा gain हो जाएगा तो जबकि हमारा game का rule क्या है satisfaction level सेम रहना चाहिए satisfaction level इंडिफरेंस रहना चाहिए तो आप बताएं फिर आपको बनाना में क्या करेंगे आप आप बनाना में क्या करेंगे यह बताएगे बिल्कुल करेक्ट अगर apple को आपने बढ़ाया है gain कराया आपने तो आप इस साब से क्या करेंगे बनाना को आप sacrifice कर देंगे जिससे अगर एक तरफ प्लस हुआ दूसरे तरफ satisfaction level माइनस हो करके हमारा satisfaction level क्या रहेगा सेम रहेगा एक चीज़ तो confirm होगी यहाँ पर अगर हम एक commodity का consumption increase करते हैं तो दूसरे consumption हमें क्या करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा क्यों कम करना पड़ेगा जिससे कि हमारा satisfaction level क्या रहे सेम रहे satisfaction level को indifference रखने के लिए satisfaction level को equal रखने के लिए अगर हम एक का consumption बढ़ाते हैं तो total satisfaction level बढ़ जाता है और हमें satisfaction level को पहले जितना रखना है तो हमें दूसरे consumption कम करना पड़ेगा एक बात तो confirm हो गई है कि यहाँ पर अगर हमने apple का consumption increase किया है तो banana consumption क्यों decrease हो रहा है तो आए ज़रा ये भी देख लेते हम कितना पाने के लिए कितना खो रहे हैं मेरी बात भी समझे आप कितना पाने के लिए कितना खो रहे हैं आए ये भी देख लेते हैं तो सबसे पहले आप देखें एक apple gain करा हमने कितना पाने के लिए कितना खो है हमने इसको हम बोलते है marginal rate of substitution marginal rate of substitution clear है MRS marginal rate of substitution कितना पाने के लिए कितना sacrifice किया है basically sacrificing जो rate होता न आपका उस sacrificing को ही हम क्या बोलते हैं MRS बोलते हैं marginal rate of substitution बोलते हैं clear है? समय आया आपको तो यह क्या हमारे पास पर marginal rate of substitution अब marginal rate of substitution में अगर आप जाके देखते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखें marginal rate of substitution सब्सक्राइब बच्चे देखते हैं हाँ जी बच्चो तो यहाँ पर आप इस चीज को अच्छे समझ रहे हैं कि अगर आपके पास में एक कॉंबिनेशन अगर आपके पास में P है जिसमें आप 1 एपल का कंजंप्चन कर रहे हो और आप 15 बनाना का कंजंप्चन अगर आप यहाँ पर कर रहे हो तो यहाँ से आपका एक सटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलेगा और आपको क्या करना है सटिस्फेक्शन लेवल को इन डिफरेंस रखना है मतलब सेम रखना है और अपने कॉंबिनेशन में चेंजिस करने हैं तो combination Q पर अगर हम आ गए और हमने एक और Apple का consumption कर लिया है यहाँ पर तो अब आप देखें आपका total satisfaction level पहले से ज़्यादा हो जाया क्योंकि आपने एक और unit का consumption कर लिया Apple का तो आप ज़रा मुझे बताएं कि अगर आपका satisfaction level सेम रखना हो और अगर आपने एक का और consumption कर लिया और अब आपका satisfaction level ज़्यादा हो गया तो दूसरे के साथ में कैसा आप behave करेंगे जिससे कि आपका satisfaction level सेम रहना चाहिए तो अगर एक तरफ से gain हो गया satisfaction level ना तो हमें gain करना है ना हमें उसे decrease करना है वो सेम रखना है, indifferent रखना है तो अगर एक और apple consumption कर लेंगे तो दूसरे community में कैसे change करने पड़ेंगे आपको जिससे कि आपका satisfaction level सेम बना रहे बिल्कुल correct आपको दूसरे का consumption क्या करना पड़ेगा दूसरे का consumption आपको यहाँ पर कम करना पड़ेगा clear है बच्चे अब दूसरे का consumption आपको यहाँ पर दूसरे का consumption आपको यहाँ पर कम करना पड़ेगा यह बात तो confirm है clear है तो एक को पाया तो दूसरा को आपने गवाया मतलब एक को पाया दूसरे को खोया जो आप sacrifice कर रहे है न इस sacrifice को ही हम क्या बोलते है marginal rate of substitution कितने के लिए कितना sacrifice कर रहे हो simple margin rate of substitution MRS sacrificing rate को हम MRS बोलते है तो देखिए एक अगर Apple हमने gain करा तो बनाना कितना sacrifice कर देंगे यहाँ पर हम आप आप सोच रहे होंगे सर एक Apple अगर हमने gain करा तो हमें एक बनाना ही sacrifice करेंगे जितना आया उतना satisfaction level चला जाएगा और हमारा satisfaction level पहले जितना बना रहेगा हमारा जो game का rule था वो भी follow होगा और अपने combinations में भी changes लियाएंगे बिल्कुल गलत starting में आप से कह दियता है मैंने जो चीज आपके पास में square है जो चीजे कम available है उससे satisfaction level ज्यादा मिलेगा और जो चीज आपके पास में ज्यादा है उससे satisfaction level कम मिलेगा तो क्या एक apple जितना आपको satisfied करता है एक banana भी आपको तना satisfied करेगा क्या अगर आपकी अपने खुद की एक ice cream की factory हो और आप अपने एक ice cream से एक save को compare करेंगे न तो आपको save की importance ज्यादा नज़र आएगी क्योंकि आपके पास में ice cream तो आप consumption करते ही रहते है save आपके लिए आपके लिए एक save के लिए आप maybe 2-3 ice cream भी दे दो सामने वाले को क्यों आपके लिए save की importance ज्यादा है और जो save के जिसका बगीचा है न उसके लिए ice cream की importance ज्यादा रहेगी वो एक ice cream के लिए वो 4-5 save भी दे देगा आपको तो मेरा कहने का मतलब समझेए जो चीज़ आप पे ज्यादा है उसकी importance कम है जो चीज़े rare है उसकी importance ज्यादा है तो save आपके apple की quantity देखें rare है तो apple की importance ज्यादा रहेगी बनाना देखिए आपके पास में ज्यादा है उसकी importance कम रहेगी इसलिए अगर आपने एक apple gain करा और आप एक ही बनाना sacrifice कर दोगे तो यहाँ पर satisfaction level same नहीं रहेगा आया जितना उससे कम गया तो all over gain कर जाओगे तो आपके mind में अगर यह आ रहा है यह बात तो बिल्कुल correct है कि अगर एक gain कर रहे हैं दूसरा sacrifice करेंगे जिससे satisfaction level हमारा same बना रहा है बट कितना sacrifice करेंगे यह एक सवाल तो अगर एक gain करा तो एक ही sacrifice नहीं करेंगे जा sacrifice करेंगे 5 sacrifice करा clear है समझ मैं आपको और इसके आप कितना gain करा एक एक के लिए 5 छोड़े एक के लिए 5 sacrifice करा है इसे MRS बोलते हैं clear है बच्चे समझ मैं आपको आया अगर चलिए वैसे ऐसा होता नहीं है यह ordinal approach है ordinal ही आपको बताना होगा यहाँ पर तकि फिर भी थोड़ा सा concept को और clear करने के लिए तोड़ा मैं एक example से समझाने कोशी करता हूँ आपको पता है कि जो एक apple है यह अगर 100 यूटिल दे रहा है तो जो एक बनाना है आपका कै यह भी 100 देगा नहीं देगा 100 100 से कम देगा 20 तो माल लिजिए आप यहाँ पर देखें जरा तो आपका पहले कितना satisfaction अबल था तो 15 बनाना एक बनाना 20 यूटिल तो 15 फिटीन बनाना आपको क्या हो जाएगा आपका 300 और एक apple सो तो 400 का satisfaction अबल आपको मिल रहा है क्लियर है अगर आप एक और apple को consumption करते हैं क्यूपे तो 100 आया तो 400 से आप 500 का हो जाएगा और आपने sacrifice एक और बनाना कर दिया अगर एक बनाना करते हैं अगर आप sacrifice तो 20 जाता 100 आता 20 आता तो 80 प्लस हो जाता 480 हो जाता आपका जबकि हमें satisfaction अबल को सेम रखना है इसलिए गर एक apple आया सो यूटील का तो उतना ही satisfaction लबल को sacrifice करना पड़ेगा और बनाना हमें हमें क्या होता है कम satisfied कर रहा है तो उतना satisfaction लबल को sacrifice करने के लिए हमें ज़्यादा बनाना sacrifice करना होगा खैर numerical इसे practical life के कोई link नहीं है बट ये जरू समझाने की जरूरत है आपको कि अगर आप अपना satisfaction लबल को सेम रखना चाहते हैं तो एक commodity consumption बढ़ाते हैं तो हमें दूसरी commodity का consumption को कम करना चाहिए दूसरी बात ये भी समझने वाली है आपको कि एक का जितना हमने बढ़ाया है दूसरा हम ठीक उतना ही कम नहीं करेंगे यह सोच कि certifixionable सेम होगा हम ज़्यादा sacrifice करेंगे क्योंकि जो आ रहा है उससे million certification high है और जो जा रहा है उससे million certification low है तो जितना आया ज़्यादा और उतना ही quantity sacrifice करोगे कम तो all over gain कर जाओगे इसलिए जितना आया उतना ही sacrifice करना चाहिए आपको जिससे satisfactionable same रहे इसलिए एक एपल आया और बनाना का कम satisfaction मिलता है तो मुझे 5 बनाना एक एपल के comparison में मुझे 5 बनाना sacrifice करना पड़ा अपने घर में देखते हैं आपके आपके चोकलेट है और आपके छोटे भाई बहन के पास पर कोई ऐसी चीज है जो ज्यादा quantity में पर सस्ती आती है तो आप चोकलेट का थोड़ा सा असूस को दोगे टुकड़ा अब बदले में ज्यादा quantity उनसे लोगे एकोल एकोल नहीं करोगे क्लिर रहें ना मेरे बास समझ रहें आप तो यह ही है कि आप यहाँ देखें कि एक आपके आया तो आपने sacrifice क्या कर दिया पांस sacrifice कर दिया तो आपका satisfaction लेवल क्या है फोर चलिए next आते हैं combination R एक और apple गेन करते हैं अब बनाना sacrifice करेंगे कितना satisfaction लेवल को सेम रखने के लिए अगर हम एक का consumption बढ़ाते हैं तो दूसरे का consumption लमें कम करना पड़ेगा जिससे satisfaction लेवल आपना इंडिफरेंस रहे तो अगर एक apple और गेन कर लिया मैंने तो मुझे बनाना कितना sacrifice करना पड़ेगा जरह यह बताएं आप अगर मैंने एक apple और गेन करा तो बनाना मुझे कितना sacrifice करना पड़ेगा आप कहेंगे सर पहले 5 करा ता अभी भी 5 कर दो बिल्कुल गलत बिल्कुल गलत सर अब आप जो next apple consumption कर रहे हैं न आर पे एक और apple consumption कर रहे हैं मैं agree करता हूँ लेकिन आपको पता है किसी भी commodity का continuously consumption करते हैं तो next unit से मिलने वाला satisfaction level लास्ट कंपेडिवली कम हो जाता है क्योंकि हमारा satisfaction level हमारी needs पर depend करता है और जैसे ही हमने holiday consumption कर लिया है उसके बाद जब हम आगे जाते हैं तो हमारी needs पहले से कम रहती है हमें satisfaction level कम मिलता है इसको कहते हैं because of law of diminishing marginal utility अगर एक और unit का consumption अगर अबने बढ़ाया है ठीक है बट अब apple मुझे उतना मजा नहीं देगा जितना की मुझे पहले दे रहा था तो जब आपको अब apple पहले से कम satisfaction दे रहा है तो आप पहले जितना ही sacrifice कर दोगे आया पहले से कम चला गया पहले जितना तो आपको loss नहीं हो जाएगा क्या तो आपको तो Satisfaction Level को same रखना है तो आपको देखना होगा आया कितना, जाएगा भी उतना तब ही Satisfaction Level same रहेगा अब आया पहले से कम, तो जाएगा पहले जितना कैसे पहले से कम जाएगा, पहर हमास समझे रहे हैं आप तो Sacrificing Rate का Nature का अप कैसा है क्यों आप 5 बनाना sacrifice कर रहे हो 100 यूटिल्स क्यों sacrifice कर रहे हो 5 बनाना अगर वो 80 देरा आप next apple तो आप 80 sacrifice कर रहे हो 4 बनाना गरो sacrifice तो इसलिए देख रहे हैं यहाँपर 1 apple के लिए sacrifice कर रहे हैं 4 clear है तो 4 sacrifice करा 1 के लिए और आपका satisfactionable क्या रहेगा सेम देगा 400 अब यहाँ पर आपका सेम ऐसे ही एक और एपल आपने यहाँ पर गेन करा तो आपका सेटिफेशिन अब बिकॉस ओफ लॉब देशिन माजन यूटिल्टी और काम हो जाएगा अब आप कहोगे सामने आले से नहीं अब मैंने एक एपल के लिए तीन मनाना दूँगा वो कहगा सामने आला पहले तो आपने चार दिये थे आप तीन क्यों दे रहे हैं एपल के लिए आपको मेरे आप उ अब नेक्ष्ट आपके पास भी क्या दे रहा है नेक्ष्ट आपके पास भी बच्चे कितना दे रहा है नेक्ष्ट आपको दे रहा है यहाँ पर 60 यूटिस तो 60 सेक्रिफाइस करने के लिए आपको तीन सेक्रिफाइस कर देना चाहिए बनाना तो सक्रिफाइस भी कम करेंगे तो यहाँ पर आपको समझाने की क्या जुरूरत थी यह समझाने की जुरूरत थी कि satisfaction level को indifference रखने के लिए satisfaction level को same रखने के लिए satisfaction level को एक जैसा रखने के लिए अगर हम एक का consumption बढ़ा रहे हैं हमें sacrifice करना पड़ेगा पहली बात दूसरी बात कि एक का consumption बढ़ा रहे हैं तो दूसरे का जो sacrifice कर रहे हैं हम वो वो diminishing rate से sacrifice हो रहा है कैसे diminishing rate से 5 sacrifice करा फिर 4 फिर 3 तो sacrificing rate का है decreasing है तो अगर आप एक को gain कर रहे हो satisfaction level को सेम रखना है तो दूसरा sacrifice करना ही पड़ेगा वह भी किस रेट से diminishing rate से क्यों क्योंकि जैसे आप gain करते चले जाओगे because of law of diminishing margin utility next thing आपका सब्सक्राइब कम मिलेगा और satisfaction level को सेम रखने के लिए आपको कम sacrifice करना पड़ेगा next time तो पहले से कम sacrifice करना पड़ेगा तो sacrificing rate क्या होता है diminishing nature का होता है इस नेचर के responsible को है law of diminishing margin utility जैसे आप कांटेशी करते चले आओगे वैसे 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 सब्सक्राइब क्या होता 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 चला जाएगा पहले के डिए नुमेरिकल को आप एक थेओरी को समझे कि अगर आप 2 commodity का consumption कर रहे है मतलब कि आप अइक combination कर रहे है और आपको different combination का consumption करना है लेकिन सेटीफेशन लगों सेम रखना है तो अगर एक गेन हो रहा है दूसरा sacrifice करेंगे और दूसरा sacrificing से करेंगे और इच कॉंबिनेशन से हमें सब्सक्राइब क्या मिलेगा से मिलेगा क्योंकि नेक्स टाइम जितना आ रहा है सग्रिफाइस हम उसी साब से भी कर रहे हैं नेक्स टाइम कम आया सग्रिफाइस पहले से कम करा नेक्स टाइम पहले से कम आया तो सग्रिफाइस भी प सब्सक्राइब कोई भी चेंजेस नहीं है बड़ कॉम्बिनेशन में चेंजेस कर रहे हो तो अब आपको पता हो कि सब्विक्षेशन लबल को सेम रखने के लिए एक को गर सट्री पाइज एक को गेन करते हैं तो दूसरा में सपरिफाइस करना पड़ेगा और एक को जितना ग बना रहे तो इस तरीके की शडूल में इस तरी कॉंबिनेशन जहां पर सटने अब imagination को हम क्या बोलते हैं in difference शडूल तो आपको दो बाते ध्यान रखनी हैं अगर हम अपने सब्सक्राइब को सेम रखना है तो फर्स एक कमडिटी का गेन कर रहे हैं तो दूसरे का हमें सक्रिफाइस करना पड़ेगा तो दोनों में इनवर्स रिलेशन हैं दोनों कमडिटी में एपल और बनाना में एक ग सब्सक्राइब को सेम रखने वाले एक नुमेरिकल एक्जांपल से इसको मैं करण के फॉर्म में लेकर आ रहा हूं तो अब कर्व में आप समझेंगे क्लिए बच्चे हाँ जी बच्चो अभी तक हमने यहाँ पर यह समझ लिया है first of all कि indifference curve chapter का नाम है तो first of all अभी तक आपने यह समझा कि जो indifference word है basically यह difference word का opposite है तो जो difference word का मतलब होता है अलग-अलग होना तो उसका opposite word हुआ indifference मतलब एक जैसा रहना तो किस चीज के equal रहने की बात कर रहे हैं यहाँ पर हम satisfaction level के same रहने की बात कर रहे हैं clear है और यहाँ पर आपने एक और चीज अच्छे से clear कर ली कि वो कोई भी चीज जो हमारे पास में काफी ज्यादा quantity में available है उसकी price कम रहती है उसकी value कम रहती है और जो हमारे पास में rare है जिसकी scarcity ज्यादा है उसकी price ज्यादा होती है उसकी value हमारे ज्यादा होती है तो बच्चे यहाँ पर हमने अभी तक यह समझा कि अगर आप किसी single commodity का consumption ना कर करके आप दो commodity का consumption कर रहे हैं मतलब आप आप किसी combination को consume कर रहे हैं तो उस combination से आपको एक satisfaction level मिलेगा और वो जो satisfaction level आपको मिलेगा आपको उसी satisfaction level को आपको आपको क्या रखना है इंडिफरेंस रखना है उस satisfaction level को सेम रखना है तो इस चीच को हमने एक इंडिफरेंस शडूल की help से समझा जहां पर हमने एक combination को ले लिया और उस combination में हमने P, Q, R, S, T इस तरीके से 5 combinations को हमने लिये और हमने combination P, 2 community का लिया है इसमें एक आपके पास में आजाता है apples और एक हमारे पास पर आगया bananas, दो community हमने लिया, apple को हमने community A नाम दे दिया और bananas को हमने community B का नाम दे दिया, तो आए combination आपके P की में बात करूँ, तो P में अभी तक आपने देखा कि आप यहाँ पर apple कितना consume कर रहे हैं, आप यहाँ पर apple A consume कर रहे हैं और banana आप 15 consume कर रहे हैं, इससे आपका अपना एक level satisfaction था, उसके बाद आपको अपने combination में changes करते रहना है, लेकिन इस चीज का खास कर ध्यानकना है, जिससे आपका satisfaction level change ना हो, तो इसके लिए तो आपको यह करना होगा, कि अगर आपने एक commodity का consumption increase करा, तो इससे तो आपका satisfaction level बढ़ गया होगा, दूसरी तरफ से sacrifice होगा, तो हमारा satisfaction level पहले जितना बना रहेगा, इसलिए अगर एक काम gain कर रहे हैं, तो हमें दूसरे का sacrifice करना पड़ता है, जिससे कि हमारा satisfaction level से मना रहे, तो आपने देखा, कि एक apple और 15 बनाना से आपका अपना satisfaction level था, इस combination में change करके मैं combination Q पर आय मैंने यहाँ पर एक और apple increase कर लिया, एक और apple consumption में बढ़ा दिया, तो आप देखने हैं, फिर मुझे banana sacrifice करना पड़ा, और यह भी आपका doubt clear हो चुका है, कि यहाँ पर एक apple gain कर रहा, तो हमने यहाँ पर 5 banana sacrifice क्यों कर रहा, क्योंकि apple हमारे पास में square है, apple हमारे पास में क्या है तो आया जितना satisfaction level को सेम रखने के लिए sacrifice भी आपको उतना ही करना पड़ेगा, तो एक apple से मिलने वाला satisfaction level एक banana के competitively ज्यादा है, इसलिए आपको एक apple के equal अगर आपको sacrifice करना है, तो आपको ज्यादा banana sacrifice करने पड़ेंगे, इसलिए आपर मैंने 5 banana sacrifice कर दिये, clear है, और जो आप आपका sacrificing rate होता है, जो आपकी त्याग की दर कहते हैं इसको इंदी में, sacrificing rate, कितना आपने sacrifice किया और कितना के लिए आपने sacrifice किया, इस sacrificing rate को ही हम marginal rate of substitution कहते हैं, अब बच्चे marginal rate of substitution जिसको short में हम क्या लिखते हैं, MRS लिखते हैं, तो आप देख रहे हैं कितना sacrifice हुआ, पहले sacrifice लिखेंगे सिरिफाइस को हम्यारेश कहते हैं तो आपके स्क्राइफ बनाना हुआ अपकर सructured क्रिफार और कितने के लिए एक एपल के लिए साथ के साथ हम ब्र करते जा रहे हैं साथ थाम इसको no down करते जाएंगे कि हमने gain क्या करा और उसके लिए हमने sacrifice भी कितना करा ये clear है बच्चे अब आप देखें यहां पर एक और apple अगर आप gain करते हैं तो आपका satisfaction level फिर से बढ़ जाएगा और आप अपने satisfaction level को same रखने के लिए आपने क्या करा आपने banana को sacrifice करा तो आपके एक doubt और आया था यहां पर कि सर पहले हमने एक apple के लिए five banana sacrifice करा तो next time हमने अब एक apple के लिए five banana sacrifice क्यों नहीं करा क्योंकि बच्चे because of law of diminishing margin utility मतलब कि किसी भी commodity का अगर आप continuously consumption करते चले जाते हैं तो आपका next unit से मिलने वाला satisfaction level last unit यह compatibility कम होता है क्यों क्योंकि हमारा satisfaction level हमारी needs पर depend करता है और जैसे हम consumption कर लेते हैं तो हमारी needs कम हो जाती है तो next time हमारी satisfaction level भी कम मिलता है तो अब जो आप second apple का आपने एक और apple consumption बढ़ा रहे हो तो अब आप continuously consumption कर रहे हो तो अब आपका apple पहले जितना satisfaction level नहीं देगा पहले से कम देगा तो आपको satisfaction level को अगर सेम रखना है तो जितना आया उतना ही तो sacrifice करोगे अगर कम आया तो क्यों पहले जितना आप ज़्यादा sacrifice करोगे इससे तो आपको loss हो जाएगा तो उसके लिए मुझे पांच बनाना सग्रिफाइस करने की requirement नहीं है तो पहले से भी कम सग्रिफाइस करना पड़ेगा और यहाँ पर मैंने अब चार बनाना सग्रिफाइस करा इसी तरीके से मैंने एक और इपल गें करा तो because of law of diminishing margin utility यहाँ पर applicable है तो अब पहले से भी कम certification अबल मिला तो certification को करने के लिए मुझे पहले से भी कम sacrifice करना पड़ेगा तो मैंने तीन यहाँ पर बनाना sacrifice करा and last इसी तरीके से एक और gain करा और यहाँ पर मिझे और भी कम certification मिला एक apple से तो बनाना मैंने यहाँ पर और कम sacrifice करा आप दो करा मैंने एक apple के लिए यह तो indifference schedule था indifference schedule यह बताता है आप A, P, Q, R, S, T पांचों combination में से आप कोई सा भी combination को आप चूज कर लें इसका satisfaction level सबसे किसी भी combination से आपका same रहेगा indifference रहेगा यह बताता है indifference schedule क्यों? क्योंकि अगर मैं एक commodity में change कर रहा हूँ तो उसी साफ से तो मैं दूसरी commodity में भी change कर रहा हूँ हमेशा इस schedule में आपका एक चीज़ focus किया गया है जितना gain करेंगे जी उतना ही sacrifice करेंगे जिससे satisfactionable क्या बना रहे है हमारा से मना रहे है तो यह तो अभी तक आपने अच्छे से पढ़ा एक एक चीज़ के पीछे आपने reason को अच्छे से पढ़ा है काफी अच्छा question है काफी important question है यह पूरे chapter का base है इसके वाद आगे चप्टर तो बहुत easily आपके लिए बहुत easy हो जाएगा यहां तक समझना बड़ा जरूरी था अब बच्चे आप सबसे बहुत जो एहम रोल है आपके जो सबसे बड़ा रोल economics का अंदर आपका वो है आपका diagram का अब आए इंडिफरेंस कर्फ का diagram कैसा बनेगा यह सवाल आपके mind में होगा तो इंडिफरेंस कर्फ के diagram के उपर अगर हम आते हैं तो आए जरा कुछ diagram में बनाता हूँ फर्स्ट और डाइगराम आप देखिएगा कि दो goods के उपर diagram बनेगा x और y मैं कुछ diagram यहां पर बनाता चला जाओंगा आप उसको देखते रहे और उसके बाद फिर मैं एक साथ diagram को बना दूँगा clear है तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले अगर आप यहाँ देखते हैं diagram की cases पे diagram की cases पे अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आप जो है देखें बच्चे, डाइगराम में आप मैं डाइगराम मना रहा हूँ, आप बताएंगे कौन सा करेक्ट है, ठीक है यह आपका ग्राफ का y-axis है, यह o-axis है और यह आपका x-axis है clear है, और यहाँ पर मैं goods a ले रहा हूँ और y-axis पर मैं goods y ले रहा हूँ, आप बताएंगे डाइगराम सही है यह गलत है first of all, दो चीज़े हैं, आपका goods a और end goods b ले ले लेते हैं, चलिए, दो चीज़े हैं आप पहले ही बताएं कि goods a और goods b दोनों में relation किस तरीके के हैं, अगर एक increase हो रहा है तो दूसरा क्या हो रहा है, दूसरा decrease हो रहा है, है न, देख रहे हैं आप, अगर एक increase हो रहा है तो satisfaction level को same रहा है, दूसरा decrease हो रहा है, तो a और b में inverse relation है, एक अगर बढ़ रहा है, दूसरा घट रहा है, दूसरे के inverse हैं, तो इसे कहते हैं inverse relation और inverse relation का मतलब तो यह होता है, diagram कैसा बनता है, आपका left to right downward diagram बनता है, यह बात तो confirm है, चलिए, एक चीज़ तो confirm हुई, कि diagram जो भी होगा, पड़ इसका left to right downward होगा, तो left to right downward में, क्या इसका यह diagram ठीक है, आइसी, इंडिफरेंस कर्व को हम आइसी से represent करते हैं, कि यह diagram ठीक है, यह आपके सामने एक option है, आपके सामने option में मैं और भी option दे रहा हूँ, यह पहले बताएं ठीक है, पहले इसको check कर लेते हैं, आज ज़रा चेक करते हैं क्या है, for example, आप देखें, तो यह आपके पास में, बी का इतनी quantity consume कर रहे हैं, तो एक ही इतनी consumption कर रहे हैं, अगर एक और unit बढ़ा दो, तो आपका बी sacrifice हो जाएगा, देख रहे हैं, बी पहले यहाँ पे था, अब बी आपका यहाँ हो रहा है, तो य, एक्स पी जतना उपर जाएंगा, उतना बढ़ता है, नीचे आओगे उतना कम होगा, एक्स पी जतना आगे जाओगे बढ़ेगा, जतना आओगे पीछे कम होगा, आपने 10th में graph पर समझा है, अब आप देखें, एक और, एका मैं consumption करता हूँ, तो ये फिर से B sacrifice कर रहा है, एक और यूनिट करता हूँ, बी का फिर से sacrifice करा, तो बच्चे एक चीज़ तो यहाँ represent कर रहा है, कि अगर मैं A commodity का consumption को increase कर रहा हूँ, तो satisfaction level को same रखने के लिए दूसरे का मैं sacrifice भी कर रहा ह तो क्या ये IC कर पर डागराम बिल्कुल perfect है, ये बताएं आप, नहीं, ये डागराम जो है perfect इसका, नहीं है, सही नहीं है, क्यों सही नहीं है, जारा reason दे मुझे, मैं आताता हूँ, क्यों नहीं सही, देखें बच्चे, आप देख रहे हैं, एक बात तो बिल्कुल सही है यह एक चीज मिस कर दिया, इस डागराम ने, क्या, कि जो हमारा sacrificing का rate होगा, वो diminishing होगा, पहले जितना sacrifice करा, next time उसी के लिए उतना नहीं करेंगे, उससे कम करेंगे, next time उसी quantity के लिए उतना नहीं करेंगे, उससे कम करेंगे, यूँकि because of law diminishing margin utility applicable हो रहा है, तो पहले से कम sacrifice करते रहे हैं कि पहले से कम हमारे मिल रहा है, बट आप यहां पर देखो sacrifice पहले इतना करा, second पर थर्ड पर, हर बार आप क्या कर रहे हो, same rate से sacrifice कर रहे हो, clear है, तो यह ऐसा तो same rate से sacrifice का पता है, क्या मतलब हो गया, constant MRS, same rate से sacrifice, sacrificing के rate एक जैसी हो, तब यह डागराम में समझता कि ड है, बट क्या आपका sacrificing के rate एक जैसी है, नहीं, diminishing rate है, तो के बार question में आ जाता है कि I.C. कब straight line बनेगा, वो तब possible हो सकता था, जबकि आपका sacrificing के rate क्या constant हो, same rate हो, कि पहले अगर मैंने 5 sacrifice करा, next time भी 5, next time भी 5, तो अगर sacrificing rate सेम होता, तो फिर वो एक straight line बन जाता, बट ऐसा actual म होता नहीं है, sacrificing rate क्या होता है, diminishing होता है, तो यह diagram क्या हो गया हमारा, यह diagram हमारा हो जाता है, यहाँ पर यह पूरी तरीके से indifference के curve को represent नहीं करता है, इसलिए इस diagram को हम करेंगे, यहाँ पर क्या, reject, clear है, समझ माया, अब आप देखें, क्या यह diagram, y, o, x, और यहाँ पर फिर से मैं लिखता हूँ, goods, goods, b, and goods, a, clear है, बच्चे, अब आप देखें, क्या यह diagram, correct है, indifference का, जी यह diagram, indifference curve के लिए, suitable है, चेक कर लेते हैं, आइए, ज़रा, a का, अगर एक unit consumption करता हूँ, तो यह b का है, a का अगर एक और consumption करता हूँ, तो यह b है, एक का एक और कंजम्शन करता हूं तो यह B है और एक का एक और कंजम्शन करता हूं तो यह B है एक का एक और कंजम्शन करता हूं तो यह B सिक्रिफाइज हो रहा है एक और कंजम्शन करता हूं तो B सिक्रिफाइज हो रहा है इस तेकिसे मैं आपका जैसे से गेन कर रहा हूं तो एक चीज को तो बहुत अच्छी तरह के से रिपर्जेंट कर रहा है कि अगर हम किसी एक कामडिटी एक कंजम्शन बढ़ाते हैं तो स्टेस्फेक्शन रबल को सेम रखने के लिए दूसरा से करना पड़ेगा यह बात तो करेंगे सपक्र पढ़ेंगी पर यहां प्रतिया है क हो रहा है लास कामडेभले ज्यादा हो रहा है अब ऐसा तो नहें है ना कि next apple आकर पहले से ज़्यादर satisfaction level दे रहा हो तो आपको satisfaction level को same करने के लिए पहले से ज़्यादर sacrifice करना है ऐसा possible ही नहीं है law of diminishing margin utility हर जिगा apply होता है तो आपका diminishing rate होता है पर यह increasing rate बता रहा है दोनों diagram हो जाता है reject यह सारी बाते इसलिए मैं आपसे शेर कर रहा हूं इसलिए डिसक्स कर रहा हूं वर marks में objective में कहां से क्या आ जाया कुछ कह नहीं सकते हैं अब आप कहेंगे साथ दोनों बलत हो गया आप जल्दी से बता दीजिए कि indifference कर डिएगरम कैसा होने वाला है चलिए यह उसको देख लेते हैं इन डिफरेंस कर पके डिएगरम को कि पचे जबर देखें जड़ा इन डिफरेंस कर्व के डिएगराम को अगर आप देखते हैं यहां पे यह आपका y-axis हो गया, यह origin हो गया, यह x-axis हो गया, और यह goods A हो गया, और यह goods B हो गया, clear है, आए आपको समझ में, अब देखें डागराम इसका कैसे होता है, डागराम इसका थोड़ा सा ऐसा होता है, ठीके न? यह, और इधरें के तरब उबरावा ऐसा होता है, इसको IC, क्यों ऐसा होता है, जब इसको भी समझ लीजिए आप, अगर Apple यह है, तो बनाना आपका यह है, ठीक है, Apple अगर एक और consumption करोगे, तो बनाना यह sacrifice करना पड़ा, एपल एक और consumption करोगे, बनाना यह sacrifice करना पड़ा, एपल एक और consumption करोगे, बनाना यह sacrifice करना पड़ा, तो यहाँ पर आपका एक अगर आप community का gain कर रहे हो, तो satisfaction level को same रखने के लिए, दूसरी commodity का आपको क्या करना पड़ेगा, आपको sacrifice करना पड़ेगा, यह चीज़तों यह भी represent कर रहा है, सासती यह भी represent कर रहा है, कि हर next एक unit के लिए पहले से कम sacrifice करेगा, और indifferent schedule में आपने यही सीखा था, तो indifferent schedule को 100% अच्छी तरीके से यह diagram represent करता है, इसलिए यह diagram रहेगा IC curve का, clear है, तो यह diagram में बाकी पहले भी दो diagram के shape देखी, straight line देखा, यह क्या आपका, यह आपका क्या है, दो तरीके के shape होते हैं, एक होता है concave, एक होता है convex, clear है बच्चे, यह भी आगे property मा आएगा आपके, एक होता है concave, एक होता है convex, convex कौन सा lens होता है, convex lens इसे कहते हैं, जो उबहा हुआ होता है, और concave, cave का मतलब जो अंदर की तरफ दसा हुआ हो, इसे concave कहते हैं, इसको convex कहत गते हैं तो अगर आप origin की तरफ से देखें औरीशन की तरफ होकर कर अगर आप देखें तो उभ्रा हुआ है कर देखें तो क्या है यह उच्छिट वासे यह उच्छिंत की तरफ से यह उभण ओनुट to the origin है तो indifference curve straight line नहीं होता है indifference curve convex to the origin होता है क्यों इसको convex होना पड़ा इसको क्योंकि sacrificing rate को तब ही represent किया जा सकता है तो indifference curve convex to the origin होता है because of diminishing MRS clear है आपका sacrificing rate है वो diminishing है इसलिए हमें इसको convex करना पड़ता है तो ये चीज़ तो आपको अच्छे से clear हो गई है indifference curve कैसा बनेगा ऐसा आपको बनेगा clear है अब आप यहां पर देखें indifference को जड़ा मैं schedule को लेकर चलता हूँ आईए जड़ा schedule को लेकर चलते हैं indifference curve पे देखें जड़ा आप यहां पर यह आप देखें जड़ा y axis है o axis है और x axis है clear है अब आप यहां देखें जड़ा इस चीज़ को तो यहां पर मैं सबसे पहले number डाल देता हूँ goods a है और यह goods बी है clear है अब यह goods a हुआ और यह आपका क्या हुआ यह आपका goods b हो गया अब यहां पर मैं a का ले लेता हूँ यह आपका एक दो एक rough तरीके से बना रहे है तीन चार और पांच clear है और यहां पर अगर आप देखें चलिए थोड़ा सक और gap दे देते हैं इस पे एक दो तीन चार पांच ठीक है पांच ठीक है बच्चे अब यहां पर देखते हैं यहां पर हम दे देते हैं यहां पर तीन च्छे और पंद्रा तीन दिन का दे देते हैं है कि रहें यहां दो दो का देना चाहिए यह बेस्ट है टू अबू इस तीन में कैसे होगा एकोरेट एकोरेट पहुंचेंगे दो में फिर यह कबर कर लोगे चाहिए तीन चीज़ए जरेंगी तो चलिए तीन तीन का देते हैं तीन छे नो बारा पंदरा आएए combination फॉर्स पी combination apple क्या एक और बनाना क्या 15 तो एक पर 15 तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं एक apple है और 15 बनाना है इससे अपना एक satisfactionable मिल रहा है अब आप आएं जड़ा q पर तो जब आप q पर आएंगे तो q पर देखे कितने apple है 2 और बनाना कितने है आपका 10 तो 2 पर 10 तो यह आपके पास पर 9 और 9 के बीच में आएगा 10 यह clear है यह तो यह क्या आपका 2 apple और आपका 10 बनाना next time क्या हुआ आपका 3 apple और 6 बनाना तो apple 3 और 6 बनाना तो यह आपका आया यहाँ पर clear है 3 apple 6 3 apple और 6 बनाना 3 apple और 6 बनाना clear है बच्चे और आप इसके बाद जो है आप आजाते हैं तो 4 पर आपका 3 तो आपके पास पर 4 पर 3 यह 4 apple और 3 बनाना और उसके बाद आप आते हैं 5 पर 1 तो 5 पर 1 यह 5 apple और 1 बनाना जब point को आप connect करेंगे न तो इस तरीके से आपका point क्योंकि यह accurate आपका scale से ही बनेगा तो यह आपका convex to the यह आपका convex to the और इसन आ गया तो बच्चे जड़ा बताएं मुझे जड़ा इस combination से आपका एक satisfaction level मिल रहा था ठीक है अब आपने एक apple gain करा तो इससे आपका satisfaction level बढ़ गया था लेकिन आपने दूसरा क्या करा sacrifice भी करा वो भी उस हिसाब से जिससाब से apple आपको ज़ाद दे रहा था अपने ज़ाद sacrifice करा जिससे कि आपका satisfaction level सेम बना रहे है तो combination आपका यह क्या P यह क्या Q, यह क्या R, यह क्या S और यह क्या आपका T तो आप देखें combination P से जो satisfaction level मिला combination Q से भी आपको वह satisfaction level मिला और combination अगर आप R पे आ गया apple और बढ़ा लिया तो उस हिसाब से आपने फिर sacrifice भी कर दिया तो combination R से भी satisfaction level सेम रहेगा, combination S से भी satisfaction level सेम रहेगा, तो P में अगर एक apple और 15 बनाना था आपका, तो आपका Q में क्या हुआ, एक apple आपने और बढ़ा दिया, तो आपका satisfaction level बढ़ना था, लेकिन क्या कर रहा हो, दूसरी तरफ आपने दूसरा sacrifice कर दिया, वह भी उस हिसाब से कि अगर एक apple ज्यादा हमें gain कर रहा है, तो satisfaction level को सेम रखने के लिए मैं ज्यादा sacrifice भी करना चाहिए, जबकि बनाना से तो satisfaction level कम मिलता है, तो हमने बनाना ही ज्यादा sacrifice कर दिया, जिसे satisfaction level हमारा same बना रहा है, तो इसे Q से भी satisfaction level क्या हमारा same है, R से satisfaction level क्या रहेगा हमारा, है Q से भी होई है R से भी होई है S से भी होई है और आपका T से भी होई है clear है तो यह हो गया curve और यह हो गया indifference schedule और यह हो गया indifference curve इंडिफरेंस schedule आपको जो है various combination को represent करता है जिससे consumer को equal level of satisfaction level मिलता है और indifference curve आपके पास पे different combination को Indifference curve show various combination of two goods which gives equal level of satisfaction level आपका जो various combination ने दो goods के ये सबके सब आपका equal satisfaction level को show करता है ये एक ऐसा curve है जिसमें की various combination होगा और सबके सब same satisfaction level को आपको show करेंगे clear है बच्चे तो indifference curve show various combination of two goods which gives equal level of satisfaction तो मैं repeat करता हूँ indifference curve show various combination of two goods which gives equal level of satisfaction level तो यहां से आप एक चीज़ समझ आईए एक चीज़ conclude करता हूँ मैं एक indifference curve पर आप कहीं भी चले जाएं satisfaction level आपको same मिलेगा चाहिए यहां रहे यहां रहे यहां रहे तो एक अपने माइन में इसको store कर लेंगे इस बात को एक indifference कर पर उपर से नीचे कहीं पर भी कितना भी आप protection ले ले आपका satisfaction level क्या रहेगा same रहेगा और consumer interested नहीं है किसी particular combination को ले करके अब जैसे 10 का note है आपका पुराना हो या नया हो कोई फ्रक नहीं पढ़ता उसकी value तो same है इसलिए यहां पर consumer किसी particular combination को ले करके वो focus नहीं होगा उसे कोई भी combination मिल जाओ neutral रहेगा क्योंकि सभी satisfaction अबल क्या देते हैं same देते हैं तो आपको indifference कर भी अच्छे समझ में आ गया और आपको indifference schedule भी अच्छे से समझ में आ गया बच्चो clear है तो first question में आपको clear है कोई doubt हां जी बच्चो अब हम indifference curve और indifference schedule के थियोरी पर आ जाते हैं जरा यह एक नजर इस पर भी देखते हैं क्या कह रहा है explain the indifference curve with the schedule and diagram तो schedule and diagram से हमने explain कर दिया है लेकिन उसकी एक theory पर भी आते हैं कि difference curve क्या है तो बच्चे indifference curve क्या है आपका indifference curve में when a consumer when a consumer consumes various goods and services when a consumer consumes various goods and services then there are some combinations then there are some combinations which give him exactly the same total satisfaction level the graphical representation of such combinations is termed as indifference curve the indifference curve के बारे में क्या है जरा आप एक बार इसको और अच्छे समझ लिजिए कि when a consumer consumes various goods and services then there are some combinations which give him exactly the same total satisfaction level the graphical representation of such combination is termed as indifference curve मतलब कि एक consumer various goods and services का consumption करता है various combination का consumption करता है और वो सारे के सारे combinations total satisfaction level ब्लकुल exactly same रहते हैं अगर इनी combinations को graphically representation दें तो उसे हम indifference curve कहते हैं clear है तो when a consumer consumes various goods and services then there are some combinations some combinations which give him exactly the same total satisfaction graphical representation of such combination is termed as indifference curve clear है बच्चे समझ में आपको आ गया तो वही indifference curve show various combination of two goods which gives equal level of satisfaction level कि एक indifference curve पे आप कोईसी भी combination पे चले जाएं एक indifference curve पे आप कहीं भी चले जाएं उपर से नीचे तक किसी भी point पर आप चले जाएं आपका satisfaction level क्या रहता है सेम रहता है इसलिए consumer किसी particular combination को लेकर के वह interested नहीं जाएदा दिखाएगा सब को लेकर के neutral रहेगा क्योंकि सबसे satisfaction level क्या मिलता है सेम रहेगा clear है तो इसी तरीके से as a consumer हम बहुत सारे combination का consumption करते हैं दो goods के different goods and services के और उन सबसे हमारे हमें बिल्कुल exactly same satisfaction level मिलता है और अगर इसी combination को हम graph में represent कर देंगे तो वह indifference curve हो जाएगा indifference schedule से indifference curve हो जाएगा और indifference curve का नेचे समझा आपने कि वह straight line नहीं होता है वह straight line नहीं होता है वह straight line क्यों नहीं होता है आपका क्योंकि आपका straight line होने का मतलब यह हो गया आपका constant rate of MRS जबकि ऐसा नहीं होता है clear है concave भी नहीं होता है to the origin clear है क्यों क्यों क्योंकि उसमें MRS हमारे decreasing होता है indifference curve में और उसमें क्या दिख रहा था increasing rate of sacrifice कर रहे थे convex होता है clear है न क्योंकि यह एक community का अगर हम gain कर रहे है तो दूसर sacrifice भी करना पड़ेगा क्योंकि certification level को same रखना है यह बात तो उसमें थी ही इसके साथ साथ इसमें यह बात भी थी कि आपका हर next time पहले के competitively वो कम sacrifice कर रहा था because of law of diminishing margin utility यतना gain करेगा उतना ही sacrifice करेगा जिससे satisfaction level same बना रहा है तो sacrificing rate MRS हमें साथ diminishing होता है और यह convex बता रहा था आपको clear है तो indifference curve में first of all आप indifference का meaning समझ पाए indifference कि सीज का satisfaction level का मतला समझ पाए उसके बाद आप यह समझ पाए यहां पर कि जो ज्यादा available रहेगा उसकी कम value जो कम available रहेगा उसकी ज्यादा value हमने indifference schedule से indifference certification level को समझा जहां पर हमने different combination PQRST ले लिया और यहां पर हमने apple और banana A और B दो good से ले लिये और यहां पर हमने A का consumption बढ़ाया तो दूसरे को से कम करना पड़ा और हमने इस चीज़े का खास का जया नका कि एक से certification level मिल रहा है दूसरे से मिल रहा है उसमें difference है वो कम है इसलिए मैं certification level को से मन रखने के लिए हमने last accountability कम sacrifice करा और इसी को अगर हमने graphical representation दे दिया तो यह हमारा क्या हो गया indifference कर्व हो गया clear है बच्चे तो यह सारे चीज़े हमने एक बार में अच्छे से समझ लिए है clear है बच्चे तो हमारा यह first question हो जाता है पूरी तरीके से complete